और मेरे देश के नौजवानों, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं all new B S six K T M Duke 250 के बारे में। दोस्तों, हाल ही में इसमें एक मेजर update आया है और वो ये है कि अब इसमें आपको हेलोजन हेडलैम्प नहीं मिलेगा। अब इसमें आपको ड्यूक 390 वाला एलईडी हेडलाइट मिलेगा, जो देखने में काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश लगता है। और मैं खुद ड्यूक 390 ओन करता हूँ, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इस हेडलैम्प की नाइट विजिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है, मतलब आपको आसानी से रोड विजिबल हो जाएगी। बाकी अगर इसके मीटर को चेंज करके टीएफटी लगा दिया जाए तो फिर ये सेम ड्यूक 390 जैसी लगेगी, लेकिन कंपनी ऐसा कभी नहीं करेगी, क्योंकि ऐसा करने से ड्यूक 390 की सेलिंग्स शायद रुक जाएंगी। बाकी दोस्तों, लुक्स के मामले में ये बाइक काफ़ी शानदार है, मतलब 250 सीसी सेगमेंट में आपको इससे शार्प और मस्कुलर लुक किसी भी नेकेड बाइक में देखने को नहीं मिलेगा। हो सकता है कि कुछ लोग हस्कवर्ना की ओर जाएं, लेकिन स्पोर्टी लुक्स और डिज़ाइन में KTM Duke 250 का कोई भी तोड़ नहीं है। बाकी सामने तो आपको पता ही है कि एलईडी हेडलाइट मिलेगी और कॉर्नर्स पर एलईडी डीआरएल्स मिलेंगे। वहीं पीछे कोई भी चेंजेस नहीं हुए हैं, आपको सेम एलईडी टेल लाइट मिलती है और एलईडी इंडिकेटर्स मिलेंगे। बाकी इस बाइक के जो न्यू ग्राफिक्स हैं वो पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत हैं। और दोस्तों, इस बाइक में आपको सुपर मोटो मोड मिलता है, जिसको ऑन करने से आप पीछे के एबीएस को डिसेबल कर सकते हो। तो अगर आपका स्टंट्स और ड्रिफ्ट मारने का मन करे तो आप पीछे के एबीएस को ऑफ करके कर सकते हो। दोस्तों, सीट कंफर्ट इस बाइक का काफ़ी बढ़िया है। राइडर और पिलियन सीट दोनों ही अच्छी स्पेसफुल है और वेल कुशन्ड है, तो आप आराम से तीन से चार घंटे की राइड इस पर बैठ के कर सकते हो। बाकी दोस्तों, सिटिंग पोस्चर इस बाइक का अपराइट रहेगा, तो आपको किसी भी तरह का बैक पेन और शोल्डर पेन नहीं होगा। इंजन स्पेक्स की बात करें तो इस बाइक में आपको मिलता है 248.8 सीसी का single cylinder four valve liquid cooled F I D O H C engine, जो मैक्स पावर प्रोड्यूस करता है 30 पी एस एट 9000 आरपीएम और मैक्स टॉर्क जनरेट करता है 24 न्यूटन मीटर एट 7500 आरपीएम का। और BS6 के आने से पावर और टॉर्क में एक परसेंट का भी ड्रॉप आउट नहीं हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। पहले जैसा ही सेम पावर और टॉर्क इसमें आपको मिलता है। बाकी अगर माइलेज की बात करें तो ये BS6 compliant engine है, तो आप आराम से 35 टू 40 के एम पी एल तक का माइलेज गेन कर सकते हो। और अगर ब्रेकिंग की बात करें तो फ्रंट में आपको 320 mm के बाइबर के डिस्क ब्रेक मिलते हैं और रेयर में आपको 230 mm के डिस्क ब्रेक मिलते हैं। बाकी KTM की ब्रेकिंग हमेशा से ही अच्छी रही है और इसमें आपको डुअल चैनल ABS भी मिल जाता है। टायर्स और सस्पेंशन की बात करें तो सामने आपको 43 mm USD fork suspension मिलता है और 110 सेक्शन 70 का टायर मिलता है। वहीं पीछे आपको WP monoshock suspension मिलेगा और 150 सेक्शन 60 का टायर मिलता है, जो कि काफ़ी मोटा टायर है, जिसके कारण बाइक पीछे से एक स्पोर्टी लुक देती है। इंस्ट्रूमेंट कंसोल इसमें आपको फुली डिजिटल मिलता है, जिसमें आपको आपकी ज़रूरत के हिसाब के इंडिकेटर्स और फीचर्स मिल जाएंगे, क्योंकि ये अभी तक का सबसे ज़्यादा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराने वाला इंस्ट्रूमेंट कंसोल है। स्विच गियर क्वालिटी इस बाइक की काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है, मतलब जो स्विचेस की क्वालिटी है वो बेस्ट इन क्लास है। और राइट हैंडल बार में आपको इंजन किल स्विच और सेल्फ स्टार्ट मिल जाता है। बाकी इसमें आपको सिंगल पाइप हैंडल मिलेगा, स्प्लिटेड हैंडल नहीं मिलेगा। दोस्तों प्राइस के बारे में बात करें तो दो लाख पाँच हज़ार एक्स शोरूम दिल्ली इसका प्राइस है। और मैं तो यही कहूँगा कि इस प्राइस में ये बाइक वर्थ फॉर मनी है, क्योंकि फीचर्स भी इसमें आपको अच्छा तगड़ा मिल जाता है। आप ये मत सोचो कि इसका प्राइस ज़्यादा है, क्योंकि बी एस सिक्स की वजह से स्कूटी और बाइक्स सभी का प्राइस इंक्रीज़ हुआ है, इसलिए आपको इतना तो पे करना पड़ेगा। बाकी आप कमेंट बॉक्स पर बताओ कि आप KTM Duke 250 को लेना पसंद करोगे कि नहीं। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो, और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए रोज़ाना ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ। और दोस्तों आप लोग मुझे Instagram पर फॉलो नहीं करते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन पर भी लिंक दे दूंगा और यहाँ भी आपको शो हो रहा होगा, तो जाओ यार मेरे को जाके वहाँ फॉलो करो, मैं वहाँ अच्छे अच्छे पिक्स डालता रहता हूँ। और अगर आपको वहाँ कुछ डाउट है तो आप मुझे डीएम कर सकते हो। और हाँ, आप कमेंट बॉक्स पर यह भी बताओ कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। तो अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.